अब चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको एक्टिव पैसिव, डायरेक्ट इनडायरेक्ट और सिनोनियम्स एंटोनियम्स स्पेशली आपके एग्जाम के लिए, आपका एग्जाम नेक्स्ट मंथ जब भी होगा तो डैम श्योर आप इन सारी चीज़ों को याद कर लीजिएगा। आपके पेपर तक मैं स्पेशली अच्छे अच्छे पेपर्स को रेगुलर बनाता हूं और रेगुलर आपके लिए पब्लिक करता हूं। अब तक 10 से 12 पेपर्स मैं करवा चुका हूं, स्पेशली आपके लिए मैंने सेट किए हुए हैं, तो उनको भी आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट दे रखा है, ठीक है। तो उनको ताबड़तोड़ 2021, तो आराम से आप उसे पढ़ लीजिए, रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। अब देखिएगा, सबसे पहले डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, फिर एक्टिव पैसिव चलेगा, एंटोनियम्स, फिर सिनोनियम्स चलेगा। आज मैंने चार टॉपिक्स को यहाँ पर कवर किया हुआ है। तो देखिएगा, ये लिखा है Rajan said to Urvashi I am going to Kashmir tomorrow. ये सेंटेंस आपके सामने लिखा है और अब आपको बताना है कि ये इनडायरेक्ट इसका क्या होगा, क्या होगा इसका इनडायरेक्ट। जल्दी से आपने सोचा होगा, देखिएगा हम भी सोचते हैं, आप हमेशा डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो चाहे एक्टिव पैसिव हो, टेंस को चेंज करना आना चाहिए। देखिए is R M I N G होता है वो was were I N G में जाता है, ठीक है, किस में जाता है, वॉज वर I N G में जाता है। तो देखो इसमें तो एम आ रहा है, तो ये वाला तो हो नहीं सकता। दूसरी बात, एक और चीज याद रखें, इन दोनों को जोड़ने के लिए बीच में कंजंक्शन that लगाते हैं। तो देखो इन दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ पर कोई भी कंजंक्शन नहीं है, ए वाला भी गलत हो गया। अब बचा आपका बी और डी वाला। हमें ये पता है कि सेट टू जो होता है, अगर ये नॉर्मल है ना, सिंपल है या नेगेटिव है, तो सेट टू जो होता है वो टोल्ड में बदला जाता है, लेकिन यहाँ तो इसने चेंज किया ही नहीं है सेट टू को, तो बी वाला गलत हो गया। फाइनली आपका डी वाला एकदम सही है, सेट टू को टोल्ड में बदल दिया और इन दोनों को जोड़ने के लिए इसने दैट लगा दिया और is R M I N G को was were I N G में चेंज कर दिया, टुमारो को द नेक्स्ट डे में चेंज कर दिया। इसका मतलब हमारा सेंटेंस पूरा का पूरा एकदम सही फॉर्मेट में है, ठीक है। आपका डी वाला इस तरह से आप फाइंड करना सीख जाएंगे। दूसरा वाला आप जल्दी से बताइएगा 47 कि यहाँ पर क्या होगा। She said to me have you finished your work, ये सेंटेंस लिखा हुआ है। उसने मुझसे कहा क्या आपने अपना काम कर लिया है। ये सेंटेंस है इंटेरोगेटिव, और इंटेरोगेटिव में क्या होता है, इन दोनों को जोड़ने के लिए इफ लगाते हैं, ठीक है। जो कंजंक्शन इसमें देखिएगा इफ सभी में दे रखा है, तो ये तो गलती नहीं हो सकती। हमें पता है हैज एफ थर्ड फॉर्म जो होता है वो हेड थर्ड फॉर्म में चेंज होता है। तो देखिए इसमें कोई हेड नहीं है तो ये गलत हो जाएगा, हेड थर्ड फॉर्म में चेंज होता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज़ और याद रखें आप कि यू जो होता है ये सेकंड पर्सन है जो ऑब्जेक्ट के पास में जाता है, तो मी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आई आएगा, क्या आएगा, आई आएगा। तो इफ के बाद आई आना चाहिए, इसलिए यहाँ पर देखो पहले वाला गलत, दूसरे वाला गलत। अब ये सी और डी में से आपको पहचानना है। मुझे पता है हैव थर्ड फॉर्म जो होता है वो हेड थर्ड फॉर्म में चेंज होता है, तो यहाँ पर हेड नहीं दे रखा, इसलिए आपका डी वाला जो है आंसर हो जाएगा। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें? चलो आगे बढ़ जाओ। आपको जो है प्रोनाउन का भी चेंज करना आना चाहिए, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पजेसिव कैसे बदलता है।
ये सेंटेंस लिखा है my mother said you have been sleeping for twelve hours. ये सेंटेंस लिखा है, मुझको ये पता है कि जो has have been I N G होता है ये हैड बीन I N G में चेंज होता है। किसमें? हैड बीन I N G में चेंज होता है। तो हैड बीन वाला देखो इसमें कहां पर आ रहा है, देखिएगा इसमें तो आ ही नहीं रहा, ना ही इसमें आ रहा। अब ये देखिएगा ए और बी वाला, इन दोनों को देखिएगा, इन दोनों में से जो है वो कौन सा हो सकता है। अब यहां पर एक चीज देखे, देख रहे होंगे, अलग चीज दिख रही है आई और शी। अब यहां पर आप लोग कंफ्यूज होंगे कि सर हम इसमें से कौन से को प्रायोरिटी दें। तो देखिएगा मैं बता दूं, इसमें फर्स्ट वाला राइट है। यहां पर आई को प्रायोरिटी क्यों दिया, क्योंकि देखिएगा यू जो लिख रहा है ये जो है सेकंड पर्सन है, ये ऑब्जेक्ट के साथ में जाता है। अब ऑब्जेक्ट के साथ में जा रहा है, यहां पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, तो मैंने क्या किया कि माई, यहां पर मैंने my mother said to me, मैंने अपने आप को, यानी यहां पर आपको कोई ना कोई ऑब्जेक्ट अपने हिसाब से मानना पड़ता है, क्या क्या अपने हिसाब से आपको कंसीडर करना पड़ता है। इसलिए यहाँ पर जो है इसने क्या किया था, इसने यहाँ पर मी लिखा हुआ था, तो मी के अकॉर्डिंग इसने आई को यहाँ पर कंसीडर किया हुआ है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर आई जो है वो आया है। क्लियर है? एक और चीज देखेगा, यहाँ पर शी इसलिए नहीं आया, पता है क्यों नहीं आया, क्योंकि you second person है। अब सेकंड पर्सन होता है वो ऑब्जेक्ट के पास में जाता है, तो my mother she तो ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होता ना, अगर मैं शी लिख देता तो फिर तो my mother के अकॉर्डिंग चेंज था जो कि गलत था। तो फिर यू जो होता है वो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। My mother she है तो शी नहीं आएगा, शी नहीं आएगा और बाकी आप लिख सकते हैं, ठीक है। You they रखा है तो आई आई कर सकते हैं, वी में से कर सकते हैं, लेकिन आप शी नहीं कर सकते, ही नहीं कर सकते। चलो आगे बढ़ जाते हैं। आगे देखो, my friend told me this is not a good book to read. आ गया होगा आपको समझ में। अब इसमें से बताना है कि इसमें क्या गलती है, कहां पर कैसे इसे करना है। देखिएगा यहां पर ऑलरेडी ये सब लिखा है, टोल्ड, कोई दिक्कत नहीं है, अगर टोल्ड लिख रहा है तो टोल्ड लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सेट टू है तो टोल्ड लिखिएगा, अगर टोल्ड है तो टोल्ड का टोल्ड ही रहने दीजिएगा। अब ये समझिएगा इज आर एम आ रहा है तो ये वॉज वर में जाएगा, किस में जाएगा, वॉज वर में जाएगा। अब यहां पर एक चीज आप देख रहे होंगे कि देखो इसमें वॉज वर नहीं है, बिल दे रखा है, इसमें भी वॉज वर नहीं है, सिर्फ ए और बी वाले पार्ट में। तो आप एलिमिनेट करना सीखेगा कि कैसे आप इसे एलिमिनेट करेंगे। हमको ये पता है यहां पर दिस और दैट का कंफ्यूजन चल रहा है, दिस और दैट का कंफ्यूजन चल रहा है, इसे क्लियर कैसे करेंगे। देखिएगा सर, this जो होता है वो दैट में चेंज हो जाता है, these those में चेंज हो जाता है, इसलिए दिस की जगह पर दैट आना चाहिए। फाइनली आपका ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। तो देखो यहां पर जो मैं पढ़ा रहा हूं ना भाई, ये बहुत अच्छा है, इसी तरह से आपको चेंज करना आना चाहिए। तो फर्स्ट वाला इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा एक और है, turn around he told her, यानी लड़का ने लड़की से कहा टर्न अराउंड। यहां पर जो सेंटेंस लिखा है आप बता सकते हैं कि इसमें क्या आ सकता है।
बताइएगा। टर्न अराउंड देखिएगा, ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, ये आराम से सिंपल है, आप देख करके पढ़ करके आराम से आप बताइएगा इन चारों में से जो वो कौन सा हो जाएगा। ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ। फिफ्टी नंबर कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। फिफ्टी वन क्वेश्चन है कि he said I have been studying in this college for two years. लिखा है वही has have I has have been I N G बदलता है हैड बीन I N G में। यहां पर कोई हैड बीन I N G नहीं आ रहा, फर्स्ट वाला तो हो ही नहीं सकता। हैड बीन I N G, यहां पर भी देखो कोई हैड बीन I N G नहीं आ रहा, हैड बीन I N G नहीं आ रहा, मतलब बी वाले में आ रहा है तो बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। टेंस को परिवर्तन करना आना चाहिए। 52 क्वेश्चन है, Suman said to me did you enjoy the Olympic games in London. आपको पता है did plus verb की फर्स्ट फॉर्म जो होता है वो किस में चेंज होता है? बताओ, अगर आपको याद है तो जल्दी से सोच के बताओ। हमको पता है हैड थर्ड फॉर्म में बदलता है, किसमें? हैड थर्ड फॉर्म में। यहां पर देखो कोई हैड थर्ड फॉर्म नहीं दे रखा, यहां पर भी कोई हैड थर्ड फॉर्म नहीं दे रखा, और मैं डी वाले को और देख लेता हूं, यहां पर भी कोई हैड थर्ड फॉर्म नहीं दे रखा। देखो ये रहा हैड थर्ड फॉर्म, मतलब सी वाला सही हो जाएगा। बाकी पूरा एकदम सेट करके उन्होंने बनाया, आपको चेक नहीं करना है, सीधे वर्ब पर ही आप चेक कर लिया करो। Mary said to Simon, Sharon and Peter are getting engaged next month, ये लिख रहा है। यहां पर कुछ समझ में आ रहा है क्या? मुझे पता है is R M I N G आ रहा है तो वॉज वर ये हो जाएगा was were I N G में। वॉज वर देखो यहाँ पर कोई वॉज वर I N G नहीं है। अब डी और देखो, डी वाले में थोड़ा कट जाएगा क्या? हाँ देखो यहाँ पर भी कोई वॉज वर I N G नहीं है, ये देख रहे होंगे बिल भी आ रहा है, ये गलत है। अच्छा अब मुझे क्या करना है, बी और सी को चेक कर लेना है। बी और सी को चेक करो, वॉज वर I N G ये आ रहे तो अलग ही पता चल रहा है। ये देखो दो है ना, श्रोन एंड पीटर, जब दो हैं तो वर आना चाहिए, वॉज थोड़ी आता है, इसलिए आपका बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। आया समझ में? आया कि नहीं आया? चलिएगा आगे देखिएगा, आगे लिख रहा है Dhanya complained I am losing weight steadily. यहां पर ये लिख रहा है is R M I N G किस में जाएगा? Was were I N G में। Was were I N G पहले वाले में नहीं है, दूसरे वाले में नहीं है, अब इन चारों सी और डी में है तो हम चेक कर लेंगे। तो हमको पता है कंप्लेंट आ रहा है तो कंप्लेंट का कंप्लेंट ही रहता है। अगर पास्ट कभी सेकंड फॉर्म दे रखा है, ठीक है, और उसका वही थर्ड फॉर्म है, तो ऐसे केस में क्या करते हैं, उसी को रख देते हैं, कंप्लेंट का कंप्लेंट ही आएगा, ठीक है भाई। क्यों? अच्छा मैं बता दूं आपको, फाइनली सी वाला है, डी वाला नहीं होगा। देखो दैट के बाद पास्ट आ रहा है, दैट से पहले पास्ट ही आना चाहिए जो सी वाले में दे रखा है, लेकिन ये तो प्रेजेंट दे रखा है तो इसलिए गलत हो जाएगा वो। आगे देखिएगा, I said to my I said to my friend can you pick me up after work. ये पता है मुझे कि can plus verb की फर्स्ट फॉर्म होती है, ये हो जाएगा could plus verb की फर्स्ट फॉर्म है। पहले वाले में कुड है क्या? नहीं। दूसरे वाले में नहीं है, और अच्छा सी और डी में है। अब हम इनमें से चेक कर लेंगे।
मुझे ये पता है ये इंटेरोगेटिव होने पर सेट टू जो होता है वो आस्क्ड में चेंज होता है, तो आस्क्ड आना चाहिए ना कि टोल्ड। यहाँ पर ये गलत है, इसलिए आपका डी वाला एकदम सही है। देखो कितना जल्दी हम आराम से जो है फाइंड कर लेते हैं। अब आपका देखो ऑपोजिट आएगा, फिर उसके बाद एक्टिव पैसिव आएंगे। पूरा पेपर एकदम मैंने थर्टी क्वेश्चन लिए हुए हैं इस पेपर में। अब आपको मुझे बस लास्ट में बस फिफ्टी वाला मैंने आपसे पूछा था, फिर आप मुझे बताएंगे कि थर्टी बटे थर्टी किसका स्कोर है। अब देखिए नास्टी, ये आप सभी को याद कर लेने हैं, इसमें कोई भी किंतु परंतु नहीं चलेगा, याद करना पड़ेगा, वोकैब का सवाल है। आपको पता है नास्टी क्या होता है? नास्टी होता है मतलब वो एक गंदा है ना, अश्लील, उसे बोलते हैं नास्टी। इसका उल्टा क्या हो जाएगा बताओ? प्लीजेंट हो जाएगा। प्लीजेंट का मतलब क्या होता है? आकर्षक, जो अच्छा लगे, ठीक है, प्लीजेंट हो जाएगा, मतलब डी वाला जो है वो इसका उल्टा हो जाएगा। अनप्लीजेंट जो अच्छा नहीं लगे, अनप्लीजेंट जो आपको अच्छा नहीं लगे, अरोचक जिसे बोल सकते हैं। ब्यूटीफुल सुंदर होता है, अगली होता है जो सुंदर ना हो, ठीक है, कुरूप हो, उसे बोलते हैं अगली। आगे देखिएगा 57 एंड पूछा है आपसे फॉर्मल का उल्टा क्या होगा, ये तो सभी बताएंगे। फॉर्मल का उल्टा क्या होगा? 57 फॉर्मल का उल्टा क्या होगा बताओ? इनफॉर्मल होगा। क्या होगा? इनफॉर्मल होगा। फॉर्मल का उल्टा इनफॉर्मल होता है, मतलब आपका जो बी वाला है वो इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद कर लो जल्दी जल्दी। एक है हीडफुल, हीडफुल का मतलब होता है कि एकदम से सतर्क, सजग। एक है इसमें पिटिएबल, पिटिएबल होता है दयनीय। प्लेन का मतलब होता है एकदम समतल, प्लेन भूमि है। अच्छा, एग्जैगरेट मैंने दो तीन दिन पहले भी करवाया था। एग्जैगरेट का मैंने आपसे पूछा है, एग्जैगरेट का मतलब होता है बढ़ा चढ़ा करके कहना, ठीक है। उल्टा क्या हो जाएगा बताओ? अंडर स्टेट। अंडर स्टेट का मतलब होता है आधा आधा अधूरा कह देना, ठीक है, मतलब कोई भी काम आधा अधूरा करना वो अंडर स्टेट होता है। तो अंडर स्टेट मतलब सी वाला जो होता है वो एग्जैगरेट का उल्टा होता है, ठीक है, याद हो जाएगा आपको, याद कर ले, करना ही होगा आप सभी को। बाकी अलग अलग है, एक है अबंडेंस, अबंडेंस का मतलब होता है जो काफी मात्रा में, प्रचुर मात्रा में। एक है एक्स्ट्रावेगेंट, एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब खर्चीला। एक है you know expert. अच्छा, एक चीज और मैं कहना चाहूंगा, जो भी चीजें आपको नई नई चीजें मिल रही हैं ना, उसको भाई तुरंत की तुरंत आप उनको जो है वो याद करते जाइएगा, ठीक है, या फिर नोट करते जाइएगा, याद हो जाएंगे। अच्छा, आगे इसमें थोरो, थोरो का उल्टा आपसे पूछा है, तो थोरो का उल्टा क्या होगा? देखो थोरो का मतलब होता है पूर्ण रूप से, मतलब विस्तार पूर्वक। उल्टा हो जाएगा करसरी, करसरी का मतलब होता है सरसरी, पूर्ण रूप से न हो जो, ठीक है, उसे बोलते हैं cursory, C U R S O R Y, ठीक है। तो ये जो, जो सी वाला, जो लास्ट वाला, जो डी वाला ऑप्शन है, डी वाला, ये इसका उल्टा होता है। डिटेल, डिटेल का तो पता होगा, पूरा डिटेल में कोई जानकारी दी जाती है उसे डिटेल बोलते हैं, मतलब विस्तृत जानकारी, डिटेल्ड। इंटेंसिव, इंटेंसिव का मतलब होता है एक तरह से गहन टाइप। एक है इसमें अटर, अटर का मतलब होता है अटर, है ना, अटरेंस, वही बोलना, बोलने से संबंधित होता है अटर। एक है एब्रप्ट, तो एब्रप्ट का आपको उल्टा बताना है, एब्रप्ट का उल्टा क्या होता है, इसका मीनिंग होता है एब्रप्ट का होता है अचानक, सडनली। एब्रप्ट मतलब रपट गया, पता नहीं चला कब कब रपट गया, तो एब्रप्ट का मतलब क्या होता है, अचानक। तो इसका बताओ, इसका उल्टा क्या हो जाएगा बताओ, स्मूथ। क्या हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा इसका उल्टा। अच्छा, बाकी जो अलग-अलग और चीजें हैं जैसे क्रिस्प, क्रिस्प्स का मतलब होता है Kurkure, C R I S P, crisps. एक है सडन माने अचानक, और एक, एक है इसमें स्पूंजी, स्पूंजी भी, स्पूंजी तो स्पूंजी होता है। अच्छा, अब आपको एक्टिव पैसिव आपको बताना है, तो यहाँ पर भी आपको वर्ब का ही खेल देखना है, ठीक है। वर्ब को मत भूलना, आप एकदम सही करेंगे। अगर आपने चेंज करना भूल गया तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। आप भी दिमाग लगाना और हम भी दिमाग लगाएंगे। लिखा हुआ है please give me your pen and take your seat. ये चार ऑप्शन लिखे हुए हैं, चारों में से बताना है कि आपको इसमें कौन सा वाला ठीक हो जाएगा, ठीक है। दिमाग लगा ना, गलत मत कर देना। अब ये देखो, पता है प्लीज कहीं पर लिखा होता है तो वहां पर आपको you are requested to लिखना पड़ता है, और उसके बाद जो चीजें लिखी होती हैं उन्हें आपको लिख देना होता है। Give me your pen and take your seat, give me your pen and take your seat, यही होता है ना, मतलब डी वाला सही हो जाएगा। तो, अ, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आगे लिखा हुआ है, सारी चीजों को आप याद करते जाइए जल्दी से। Can she write an interesting story, क्या आप इसे बता सकते हैं कि इसे आप कैसे चेंज करेंगे? देखिएगा, ये आपको याद होना चाहिए कि जो मॉडल होता है वो मॉडल का मॉडल ही रहता है, बी प्लस थर्ड फॉर्म आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो can she write an interesting story, तो ये एन इंटरेस्टिंग स्टोरी ये ऑब्जेक्ट है, ये कैन के बाद आ जाएगा, ठीक है। तो कैन का can he रहेगा। तो यहाँ पर कैसे आप इसे बनाएंगे, कैसे आप भी सोचो, तो ये बन जाएगा। देखो can an interesting story be written by her, तो ए वाला जो है वो एकदम सही हो जाएगा। The poet Blake wrote many poems for children, यहाँ पर ये पूरा सेंटेंस लिखा हुआ है और आपको बताना है इसका पैसिव क्या होगा। सोचो इसका पैसिव क्या होगा। पैसिव के लिए एक चीज आपको समझ में आना चाहिए और वो ये कि ये सेकंड फॉर्म में ये जाएगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में जाएगा। तो देखो वॉज वर थर्ड फॉर्म पहले वाले में नहीं है, तो पहले वाला तो हो नहीं सकता। बाकी बचा हुआ देखो इसमें वॉज वर नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता। अब एक चीज आप ये चीज देख रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि, अ, देखिए मैनी पोइम्स, मैनी पोइम्स, चारों को पढ़ो एक बार दोबारा से। मैनी पोइम्स जो लिखा हुआ है ये इसका ऑब्जेक्ट है, क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो मैंने इसको सब्जेक्ट बनाया। मैनी पोइम्स वर रिटन, बचा हुआ क्या है, फॉर चिल्ड्रन। अब जो बचा हुआ है सब्जेक्ट वाला पार्ट, इसे बाई लगा के पीछे लिख दो। तो ऐसे करके आपका बी वाला जो वो सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी वाला राइट आंसर हो जाएगा।
Each person exhibited various facial expressions. अब आपको बताना इसका पैसा, सोच के बताओ इसका क्या होगा। आप जल्दी से दिमाग लगाओ, आज आपको परेशान करने वाले बहुत सारे सवाल हैं। ये आपको पता है सेकंड फॉर्म है वो वॉज वर थर्ड फॉर्म में जाएगा, पहले बारे में वॉज वर थर्ड फॉर्म नहीं है, इसमें भी नहीं है, सी और डी में है, तो अब आप इनमें से देख लीजिएगा। देखिएगा वेरियस फेशियल एक्सप्रेशंस वर, है ना। अच्छा ये भी देखो अच्छा हाँ एक चीज देख रहे होंगे, ये देखो एक्सप्रेशंस है, प्लूरल है, लेकिन यहाँ पर इसने क्या कर रखा है, एस नहीं लगा रखा, तो इसलिए एस नहीं लगा रखा। अच्छा बाकी हो, हो सकता है यहाँ से हट गया हो बाकी, क्योंकि इसमें एक चीज और देखिएगा मिस्टेक है, यहाँ पर लिखा है वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म आना चाहिए, लेकिन यहाँ तो बीइंग दे रखा है, तो जो ये तो गलत होता है, तो इसलिए वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म आता है। एक्सप्रेशन है, एस यहाँ पर दिख नहीं रहा है, बाकी है उसमें, ठीक है। ऐसे करके आपका डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। मुझे पता है, पता कैसे चला, क्योंकि सेकंड फॉर्म होता है वो वॉज वर थर्ड फॉर्म में जाता है, उसमें बीइंग तो आता ही नहीं है, लेकिन यहाँ तो बीइंग दे रखा है, इसका मतलब ये तो गलत हो जाएगा। ऐसे करके पहचाना, ठीक है। आगे देखो, the girls ate a mango yesterday. देखो सेकंड फॉर्म है, पता ही है किसमें जाता है। इन सारी चीजों को रिवीजन कर लीजिएगा, कोई भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। आप सोच रहे होंगे धीरे धीरे याद कर लेंगे, भाई ऐसा नहीं होता है, धीरे धीरे नहीं, आपको तुरंत ही याद करना है इन सभी को। अब देखो सेकंड फॉर्म है, लिखा है किसमें जाएगा बताओ, वॉज वर थर्ड फॉर्म में। वॉज वर थर्ड फॉर्म इसमें नहीं है, ना ही इसमें और ना ही इसमें, मतलब सी वाला राइट आंसर ये हो जाएगा आपका। आगे देखिएगा, योर मैनर्स इरिटेट मी। आपको पता है ये बर्फ की फर्स्ट फॉर्म है, और बर्फ की जो फर्स्ट फॉर्म होती है वो किसमें जाती है, is R M third form में जाती है। तो is R M third form में जाती है तो देखो भैया बीइंग तो नहीं आएगा, बीइंग वालों आ ही नहीं सकता। अच्छा बाकी बचा है क्या, देखो इरिटेट मी है, मी तो आई में चेंज हो जाएगा, तो देखो आई आना चाहिए सबसे पहले, तो ए वाला नहीं हो सकता। बाकी I am irritated by your manners, I am irritated by my manners, नहीं योर मैनर्स है ना भैया, तो योर मैनर्स का पीछे रहेगा तो योर मैनर्स ही रहेगा, इसलिए आपका बी वाला पार्ट होगा। ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट थोड़ी सो आप चेंज करेंगे, ठीक है। अच्छा आगे देखिएगा, the boys laughed at the old man. पता है सेकंड फॉर्म होता है, और सेकंड फॉर्म मैंने अभी अभी जस्ट आपको बताया था कि बदलता किसमें है, ये वॉज वर थर्ड फॉर्म में बदलता है। तो वॉज वर थर्ड फॉर्म भैया ये तो वॉज तो सभी में दे रखा है, तो कैसे करेंगे आप इसे, पता है वॉज वर थर्ड फॉर्म में बदलेगा ना कि बीइंग में, तो बीइंग वाला तो गलत हो जाएगा। बाकी बाकी क्या बचा आपको पता है, लाफ के बाद एट बचा हुआ है, तो लाफ के बाद थर्ड फॉर्म जब आप पैसे बनाएंगे तो भी एट ही आएगा बर्फ के बाद में। यहाँ पर देखो एट नहीं दे रखा इसलिए बी गलत है और ए वाला पार्ट एकदम सही है। कोई भी प्रेपोजिशन भी बचना नहीं चाहिए, जो ऊपर दे रखा है वो नीचे आना चाहिए। आपको पता है ये ऑलरेडी बना हुआ ideas are generated by group discussions, ये ऑलरेडी बना हुआ है is R M third form में। इसका मतलब ये किस में होगा, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहा होगा इसका एक्टिव, इसका मतलब बर्फ की फर्स्ट फॉर्म आ रही होगी। तो देखो भैया बर्फ की फर्स्ट फॉर्म इसमें नहीं है, ठीक है, और ना ही बर्फ की फर्स्ट फॉर्म इसमें है। आपको पता है ग्रुप डिस्कशंस, ये क्या, ये प्लूरल है तो प्लूरल के साथ प्लूरल चलेगा ना कि सिंगुलर, इसलिए सी वाला गलत है, बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। याद हो जाएगा, सारी चीजों को याद करो। Who is singing such a sweet song, ये आपके सामने सवाल है और आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। चलो कोशिश करते हैं। आपको ये याद होना चाहिए कि is R M I N G कहीं दे रखा है तो ये चेंज होता है is R am being plus third form, इसी में चेंज होता है ना, होता है कि नहीं होता? याद हो जाएगा जो चीजें मैं बता रहा हूँ। Is R am being third form में चेंज होता है। अब एक चीज देखिएगा, यहाँ पर इज आर एम बीइंग तो आ ही नहीं रहा, ना ही इसमें बीइंग आ रहा, ना ही इसमें आ रहा। देखो इस वाले में बीइंग आ रहा है, मतलब आपका सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा अब देखिएगा कुछ सिनोनिम्स आ चुके हैं और सिनोनिम्स भी थोड़ा थोड़ा याद करना पड़ेगा। देखो भाई धीरे धीरे चीजें याद हो जाएंगी और डिफिकल्ट तो यार है ही, ये तो उसमें कोई डाउट नहीं है। ये याद करने में बड़ी टाइम लगता है, बड़ा मेहनत लगता है ना, इसमें तो कोई बात नहीं। देखो लिखा है स्ट्रोल, स्ट्रोल का मतलब होता है टहलना, वॉकिंग करना, तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो वॉक, वॉक हो जाएगा, ठीक है। याद हो जाएगा नहीं हो जाएगा, सारी चीज़ों को मैं बताता हूँ, धीरे धीरे याद कर लीजिएगा। एक, एक इसमें gallop, G A double L O P, gallop का मतलब होता है तेजी से चलना। एक है ट्रॉट, ट्रॉट का मतलब धीरे धीरे चलना, टी आर ओ टी। एक है जॉग, जॉग का मतलब धीरे धीरे दौड़ना, वही जॉगिंग। तो स्ट्रॉल का जो होता है वो सिनोनिम जो पूछा जाए तो आपको वॉक कर देना है। आगे बढ़ जाता है इटरनल। अच्छा इटरनल का मतलब पता है आपको क्या होता है? इटरनल का मतलब होता है हमेशा के लिए, फॉर एवर। क्या होता है इटरनल का मतलब? फॉर एवर, हमेशा के लिए। बाकी एक है इसमें टाइम बीइंग, तो टाइम बीइंग का मतलब क्या होता है? जो निर्धारित समय हो। टेम्पररी अस्थायी, शॉर्ट टर्म होता है अल्पकालीन। एक है इसमें रिवील कर, एक है क्या है, हाँ रिवील। देखो रेवल, रेवल का मतलब, अरे रुको एक सेकंड चेक कर, अरे कैसे नहीं रुक रहा यार। हाँ रेवल, देखिए रेवल का मतलब क्या होता है, ये सिनोनिम आपको बताना है। रेवल का मतलब होता है एक तरह से एंजॉय करना, ठीक है, मतलब मैक मेक मैरी, तो मैक मेक मैरी जो है वो इसका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। मनी नहीं है, मैरी है। क्या है? मैरी। मैरी मतलब वही एंजॉय से संबंधित ये वर्ड है, याद कर लेना, ठीक है। रेवल का मतलब एक है इसमें ग्लोरी, ग्लोरी का मतलब होता है गौरव। एक है रिवर्ट, रिवर्ट का मतलब होता है लौटाना, ठीक है, या फिर पलटना, रिवर्ट कर दिया। रिवील का मतलब होता है खुलासा करना, ठीक है। रिवील अलग था, ये रेवल है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। आगे है ब्रूटल, और ब्रूटल का मतलब क्या होता है, यानी कि जो गवार है, जंगली है, उसे बोलते हैं ब्रूटल। इसका सिनोनिम होता है का savage, S A V A G, savage, ठीक है, तो सैवेज इसका राइट हो जाएगा। एक है इसमें सिंपैथेटिक, सिंपैथेटिक क्या होता है बताओ? सिंपैथेटिक होता है सहानुभूतिपूर्वक। एक है ह्यूमेन, ह्यूमेन का मतलब होता है वही ना जो मानव से रिलेटेड होता है। एक है इसमें कॉम्पेशनेट, कॉम्पेशनेट समझते हैं आप क्या होता है, वही सहानुभूतिपूर्वक। अच्छा आगे बढ़ जाएगा। एक है इसमें एडवर्सिटी, एडवर्सिटी तो अच्छा था, पिछली बार भी पेपर में पूछा गया था। एडवर्सिटी का सिनोनिम होता है माइजरी। माइजरी का मतलब होता है जो बुरा दिन हो, पीड़ा या फिर दुर्भाग्यपूर्ण, उसे बोलते हैं एडवर्सिटी, ठीक है। तो सिनोनिम क्या हो जाएगा इसका बताओ, बी वाला हो जाएगा। बाकी एक है इसमें फैमिलरिटी, फैमिलरिटी का मतलब होता है एक तरह से पहचान, परिचय। आगे बढ़ जाते हैं, आगे और भी है इसमें काफ़ी चीज़ें। अच्छा ये पूरा पेपर हो गया। इसके बाद कल की जो वीडियो था मैं वीडियो सोल्यूशन, ये इसका पूरा पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप पर दे दूंगा। Super fast English academy search करेंगे, टेलीग्राम इसका चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सारे दिन की पीडीएफ्स मिल जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट पेपर मैं बना रहा हूँ, वो आपको कल मिल जाएगा। आपको किसी भी पेपर को स्किप नहीं करना है, सारे पेपर जो मैं आपको बना रहा हूँ वो आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके पेपर में। आप यही कहेंगे सर आप जो पढ़ाए मतलब एकदम वही सेम फंस गया, यही चीज़ें हैं बार बार आती हैं, तो इनको थोड़ा सा आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलो थैंक यू.